Hello and welcome to the KNOWLEDGE SOURCE. So in this session we are going to discuss about recently US has said that they are willing to give the KC-46 tankers to Indian Air Force. तो आज के सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे यूएस की कंपनी बोइंग जो है वो अभी KC-46 जो उसके पास टैंकर्स हैं वो Indian Air Force को देने के लिए उसने कहा है कि हम इसको दे सकते हैं। तो इस सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे कि India जो है ये जो टैंकर्स हैं वो क्यों खरीद रहा है, क्या ऐसे रीजन्स है और India के पास अभी किस तरीके के टैंकर्स हैं और ये टैंकर्स किस तरीके से यूटिलाइज होता है Indian Air Force में अगर हम बात करें तो इस सेशन में हमसे ये सब कुछ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। But before starting this session I would like to say you can join through our Telegram channel and the Facebook channel whose being link is being given in the description so that whatever the new sessions we are taking you can get the notification easily. So recently what has happened that US air airspace जो Boeing कंपनी है उसने अभी कहा है कि हम जो KC-47 जो टैंकर है उनके पास, जिसकी, अ, डेरिवेटिव, डेरिवेटिव अगर हम बोलें जो कि Boeing 767 है, वो एक passenger aircraft है जो कि Indian Air Force को देने के लिए उसने हामी भरी है। और ये एग्रीमेंट में भी पॉसिबिलिटी है कि नेक्स्ट आने वाले मंथ्स में हम देख सकते हैं कि ये जो KC-46 tankers जो हैं वो Indian Air Force को मिल सकते हैं, मे बी India लीज पे भी ले सकता है। ये कुछ अभी टोटल ये अभी पब्लिक डोमेन में ये न्यूज़ नहीं है कि क्या India खरीदेगा या फिर क्या लीज पे लेगा, लेकिन अभी के लिए ये न्यूज़ है कि इसमें सहमति बन रही है दोनों क-, India के ये, अ, एयरफोर्स के बीच में और जो वहाँ की कंपनी बोइंग है उनके बीच में। अगर मैं बात करूँ India जो है वो mid-air refuellers के लिए बहुत स-, टम-, समय से, अ, इसकी खोज कर रहा था। स्पेशली अगर हम देखें जहाँ पे अभी India अपने, अ, डिफरेंट जो अगर एयरक्राफ्ट्स हैं, वेदर it में भी रफाल हो गया, तो उस रफाल अगर ख़रीद रहा है, लेकिन अब हमारे पास और जो जिस तरीके के एयरक्राफ्ट्स हैं वो बहुत ही दूर तक, यानी कि एक बार फ्यूल वो लेने के बाद बहुत ही देर तक हवा में नहीं रह सकते हैं, जिसके चलते क्या होता है कि ये रिफ्यूलिंग की जो सिस्टम होती है वो Indian Air Force अभी इसमें अपने बेड़े में ये इस तरीके टैंकर्स को अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहा है। सो अगर हम देखें कि KC-46 tankers और इसके बाद जो इसके कंपेयर करें हम Airbus के बारे में कि ये दो ऐसे कंपनियां जो हैं जो कि India को अपने REFULLERS या फिर जो टैंकर्स हैं उनके बीच में एक कहीं ना कहीं टसल था कि क्या India KC-47, 46 कर देगा या फिर जो Airbus की जो कंपनीज हैं उनसे कुछ ऐसा मटेरियल्स या फिर इस तरीके के जो एयरक्राफ्ट्स हैं वो टैंकर्स हैं उसको खरीदेगा। अगर हम देखें India जो है इस तरीके के डायलेमा में था कि बोइंग जो KC-46 है या तो उसको खरीदे या फिर यूरोप की एयर-, एरोस्पेस की जो Airbus है A330 या फिर उसको खरीदे। और इसमें जो है कि multi role tanker transport system की जो बात भी इसमें कहीं ना कहीं आ रही थी कि किस तरीके की हमारी कैपेबिलिटीज़ या हमें क्या नीड है स्पेसिफिक, उस पर ध्यान में देख उन्होंने सबसे पहले रखने की ज़रूरत है। सो, अगर हम देखें सबसे उसमें क्या होता है कि जो दोनों कंपनीज को अगर हम कंपेयर करें तो इसमें जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है या फिर जो ऑपरेशनल कॉस्ट है वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिसमैचेस थी या फिर कहीं ना कहीं ऊपर या नीचे थी, जिसके चलते India को अभी ऐसा फील हो रहा है कि KC-46 को वो खरीद सकता है। अगर हम देखें Airbus MRTT की, तो इसकी जो डेरिवेटिव है ट्विन इंजन जो A330 है वो एक passenger aircraft है जो Airbus का। और अगर हम बात करें KC-46 की, ये जो टैंकर जो है ये कार्गो और इसके साथ साथ पैसेंजर दोनों को एक जगह से दूसरी जगह ला सकता है। और इसके अलावा ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ भी है, कहीं डिजास्टर आ गया, कहीं किसी की you know किस तरह के इंसिडेंट्स हो गए जो नेचुरल कॉजेज से हुए हैं, तो उसमें भी कहीं ना कहीं ये रोल प्ले कर सकता है। और ये जो बोइंग KC-47 है, ये आपको याद रखना है कि स्पेशली ये कॉम्बैट टैंकर है। और वो अगर हम देखें कि यूरोपियन की जो एयरबस है उसमें ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ या फिर बहुत सारे मल्टी रोल फैक्टर्स उसमें कंसिडर्ड किए गए थे उसको मैन्युफैक्चर करने से पहले। तो ये सिचुएशन थी जिसके चलते अभी India कंसिडर्ड कर रहा है कि मे बी KC-46 को India अडॉप्ट कर सकता है। अगर हम देखें Boeing KC-46 air force tanker की, तो ये एक टैंकर जो है मॉडिफाइड कमर्शियल व्हीकल है जो कि सेवन सिक्स सेवन और सेवन एट सेवन स्टाइल की कॉकपिट को ये फॉलो करता है। और इसमें अगर हम देखें तो बहुत सारे ऐसे चेंजेस किए गए हैं टाइम के साथ जो कि रिफ्यूलिंग या फिर टैंकर के पर्पस से ये बहुत ही अच्छी you know operation provide कराता है। क्योंकि अगर आप देखें जो इसकी एयर रिफ्यूलिंग पोर्ट्स हैं वो आपके आपके पास दो जगह मिलेंगे, एक तो विंग में और इसके साथ जो कार्गो बे है वहाँ पे। तो यानी कि दो जगह पे आपको ये रिफ्यूलिंग सिस्टम प्रोवाइड कराता है, जो कि अगर कहीं एक जगह आपसे वर्क नहीं कर पा रहा है, चाहे रिफ्यूलिंग के द्वारा प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि या फिर दो दो एयरक्राफ्ट्स को एक साथ भी ये रिफ्यूल कर सकता है। तो इसके कुछ ये फीचर्स हैं जो कि India इसके चलते KC-46 को कंसीडर कर रहा है खरीदने के लिए। सो, अगर हम देखें अभी क्वेश्चन ये उठता है कि India को mid-air refuellers की क्यों जरूरत है, तो देखिए सबसे पहले अगर हमारे पास अभी देखिए एक एग्जिस्टिंग सिनेरियो के हम बात देखें तो हमारे पास सिक्स रशियन यूशियन 78 टैंकर्स हैं जो कि फर्स्ट इंडक्टेड किया गया था बहुत ही पहले 2003 में, और इसके बाद अभी ये पुराने हो चुके हैं, आउटडेटेड हो चुके हैं, और जो रिक्वायरमेंट या फिर जो मैन्यूवरेबिलिटी जो चाहिए या जो फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए जो जिस तरीके के टैंकर्स में, ये इसमें कहीं ना कहीं इसमें लैक कर रहा है। तो अभी क्या होगा कि अगर हम रफाल को अगर हम मिड एयर रिफ्यूल कर रहे हैं तो इसके साथ कुछ you know अगर बाई चांस अगर एनिमी से अटैक हो रहा है उस समय, तो उसमें हमें क्या होता है कि मैन्यूवरिंग कैपेसिटी होनी चाहिए इस तरीके के टैंकर्स में भी। तो ये कहीं ना कहीं लैकिंग है, जिसके चलते गवर्नमेंट ऑफ India अभी new modified version of tankers या फिर REFULLERS लेने की कोशिश कर रहा है।
अगर इसके बाद हम देखें जो ये टैंकर्स हैं ये हमारे मदद करेगा जो कि रेंज जो इनहेंसिंग कैपेबिलिटीज़ में, जो कि हमने मैंने जैसा आपको बताया कि रफाल में कहीं ना कहीं अगर आप एक बार रिफ्यूलिंग कर देते हैं तो ये as compare to other aircrafts ये ज़्यादा देर तक एयर में रह सकता है, लेकिन दूसरी एयरक्राफ्ट जो India के पास हैं वो ज़्यादा देर तक हवा में नहीं रह सकती हैं, उनको फिर से नीचे रिफ्यूलिंग के लिए आना पड़ता था। तो अभी क्या होगा कि अगर इस तरीके के टैंकर्स हमारे पास अवेलेबल होंगे तो जो मिड एयर में हमारा रिफ्यूलिंग हो जाएगा और जिसके चलते हमारी जो कैपेसिटी है, अगर हम देखें जिस तरीके की हमें वॉच करने की हमें मूवमेंट की ज़रूरत होती है, उसमें कहीं ना कहीं से इन्हेंसमेंट होगा। तो ये कुछ ऐसे बेनिफिट्स हैं जिसके चलते अभी India मिड REFULLERS के लिए अभी ढूंढ रहा है। सो, मैं आशा करता हूँ कि you guys have understood whatever the topics what I am trying to say. So that's it for today. Thank you as always for joining.